हाय गाइस, क्या आप एक एक दो साल हो गए आपको रेडियोग्राफी करते हुए, आप CT scan सीखना चाहते हो या आपकी क्रॉस सेक्शन में थोड़ा आप ग्रो करना चाहते हो, सीटी एमआरआई में जाना चाहते हो, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा आप पहले x ray, bed side x ray, intervention, fluoroscopy सारे में कुछ दिन काम करने के बाद आपकी जितने भी नॉलेज आपको लगता है कि अभी मैं CT scan कर सकता हूँ, मैं एमआरआई कर सकता हूँ, तो फिर आप धीरे धीरे CT scan सीखना शुरू करें। CT scan सीखने के लिए सबसे पहले आपको एक थोड़ा बहुत थ्योरी का भी नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मैं आप लोगों को ये बुक रिकमेंड करता हूँ। ये बुक से मैंने खुद पढ़ा था, मैंने खुद पढ़ के इस बुक से जितना भी नॉलेज गेन किया था CT scan में मैं इस बुक से ही किया था। तो मैं आप लोगों को अभी थोड़ा सा दिखा देता हूँ इस बुक का फीचर और इस बुक में कितने इजीली कैसे आप लोगों को दिखाया गया। एक और बुक मैं रिकमेंड करूंगा, वो अभी थोड़ी देर में दिखाता हूँ वो वाला भी, ठीक है। तो ये वाला जो बुक है ये एल्जाइवर का बुक है, यूक्लिड सिराम है हमारा राइटर है, इंडियन राइटर है, ऑस्ट्रेलिया कनाडा में रहते हैं, बहुत ही बेहतरीन राइटर है, ठीक है। इनफैक्ट मैं तो वो मेरा फेसबुक फ्रेंड भी है जो ऑथर, बहुत ही सही बंदा है और बहुत ही अच्छे अच्छे बुक लिखा हुआ है उन्होंने रेडियोग्राफी के ऊपर, ठीक है। तो ये वाले बुक में आपको यहाँ पे सारा बेसिक फिजिक्स यहाँ पे बहुत इजी तरीके से आप लोगों को समझाया गया है। मैं ये CT scan के ऊपर भी डेडिकेटेड लेक्चर स्टार्ट करूंगा धीरे धीरे। अभी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कौन सी बुक आपको पढ़ना चाहिए और कैसे क्या क्या चीज़ें यहाँ पे हैं जो आप लोगों को इजीली सीखने की मदद मिल जाएगा इस बुक से, ठीक है। तो ये वाले ये वाले बुक्स में सारे फिजिक्स वगैरह है, कब शुरू first M R I, first CT scan कहाँ शुरू हुआ था, कैसे इमेज कंस्ट्रक्शन होती है, ये सारा बेसिक यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो pencil beam, fan beam, multiple detector, ये सारा चीज़ें यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो इस बुक को आप साइड बाय साइड पढ़ना शुरू करिए और साइड बाय साइड एक्सरे वगैरह करते रहिए CT scan में आपको काम करने के लिए। जब आप CT scan में जाओगे, अगर आपको थ्योरी नहीं पता है फिर आपको बहुत दिक्कत आने वाली है, ठीक है। CT scan एक बहुत ही बेहतरीन टूल है डायग्नोस्टिक की पॉइंट ऑफ व्यू से। ट्रॉमा ट्रॉमा हो गया, एंजियोग्राफी हो गया, ब्लड वेसल्स को देखना है, एब्डोमिनल स्कैन से, ब्रेन स्कैन है, बहुत ही fast immediately life saving diagnostic tool है। CT scan बहुत ही ज़्यादा वर्ल्ड वाइड में यूज़ होता है और ये ऑब्वियसली थोड़ा सा रेडिएशन यूज़ होता है, पर कभी कभार ऐसा है कि लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन में लोग रेडिएशन को नहीं देखते, जैसे आरटीए हो गया, ब्लड वेसल इंजरीज हो गया, एब्डोमिनल इंजरीज हो गया, इसमें बेस्ट बेस्ट है ये CT scan. तो CT scan आप जब आप CT scan करने जाओगे, जब CT scan में आप ऐसे सारे सिचुएशन को हैंडल करोगे तो आपको एक कॉम्पैक्ट नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, थ्योरी प्रैक्टिकल बोथ का, ठीक है। तो ये बुक आपको बेस्ट हेल्प करेगा मेरे हिसाब से, कि मैंने खुद इस बुक से सारा चीज़ें पढ़ा था, इसमें सारा इतना डिटेल में इतना इजी लैंग्वेज में समझाया गया है, मैं आप लोगों को कैसे समझाऊं, ठीक है। मैं अभी थोड़ा सा एनाटॉमी दिखाना चाह रहा था, जैसे इस बुक में देखो पूरा पॉइंट आउट करके एनाटॉमी सारा चीज़ें यहाँ पे बता रखा है इन्होंने।
एक और बुक है, एक और बुक है जो बेस्ट है CT scan के लिए, जो मैंने खुद से पढ़ाई करी थी उसकी, उस बुक से। तो ये वाला बुक है ये, इसमें आप इसका फ्रंट पेज पे आता हूँ मैं, अभी ये तो कहाँ चला गया, सॉरी। ये वाला जो बुक है इसमें आप यहाँ से इतना ज़्यादा CT scan की एनाटॉमी आप सीख सकते हो, आप मतलब मैं कह के नहीं बता सकता, इतना बेहतरीन एनिमेटेड रियल टाइम इमेज के साथ एक एक चीज़ को पॉइंट आउट करके यहाँ पे एनाटॉमी की लेवलिंग की गई है। जो लोग नए हैं, जो लोग CT scan कर रहे हैं लेकिन उनको समझ नहीं आ रहा भाई लीवर कौन सा है, किडनी कौन सा है, एनाटॉमी में आप बहुत पढ़े होंगे लेकिन जब तक आप रियल लाइफ में देखते नहीं हो, जब तक आप करने स्टार्ट नहीं करते हो, तब आप लोगों को नहीं पता चलता। तो ये बुक आपको बेस्ट बेस्ट आपको बताने वाला है। जैसे ये देखो यहाँ पे रियल लाइफ इमेज दिया है, इसी को एनिमेटेड करके यहाँ पे पूरा नंबर के साथ लेवलिंग करा हुआ है। तो ये, और यहाँ पे आप ये देख सकते हो कि कौन सी लेवल पे ये एक्सियल स्कैन है। तो ये एक बेहतरीन टूल है, ये बुक एक टूल के हिसाब से काम करेगा, आप पूरा नॉलेज गेन कर सकते हो इस बुक से, सारा चीज़ें इसमें डिटेल में समझाया गया है, ठीक है। उसके बाद ये वाला बुक जो है, ये वाला बुक का मैं राइटर दिखा देता हूँ। ये वाला बुक जो है, ये वाला बुक है एक अमेरिकन राइटर है लोसी ई, उनका राइटिंग में ये बुक है और ये भी बहुत बड़े राइटर है, बहुत प्रोफेशनल है, सारा चीज़ें इन्होंने भी इसमें भी फिजिक्स वगैरह डिस्क्राइब किया हुआ है। लेकिन मैं ये वाला बुक को फिजिक्स कम, इस वाले बुक से मैं एनाटॉमी, ये जो एनाटॉमी ज़्यादा पढ़ता था, और लोजी ई रोमन्स नाम है उनका, एनाटॉमी ज़्यादा पढ़ता था। Cross section anatomy CT scan के लिए ये बुक बेस्ट है, इसमें सारा चीज़ें इजीली डिस्क्राइब करा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे भी CT scan वगैरह का जो जितने भी वो है, क्या कहते हैं, फिजिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन, ये सारा चीज़ें यहाँ पे भी समझाया गया है। ऑलमोस्ट सेम है। अगर आप लोगों को पसंद है तो मैं कहूँगा ये बुक भी आप रख सकते हो। इस बुक बुक को भी पढ़ के आप इजीली क्या कहते हैं, CT scan की क्रॉस सेक्शन और फिजिक्स सीख सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो कितना बढ़िया से इन्होंने प्लेन को समझाया गया है, ये सुपीरियर, ये इंफीरियर, ये एंटीरियर, पोस्टीरियर, राइट, लेफ्ट। अब जो plane first anterior posterior divide कर रहा है उसको सेजिटल बोलते हैं, उसको कोरोनल बोलते हैं। जो राइट लेफ्ट में डिवाइड कर रहा है उसको सेजिटल बोलते हैं, जो सुपीरियर इंफीरियर में डिवाइड करता है उसको एक्सियल बोलते हैं। यहाँ पे ओब्लिक कितने अच्छे से ओब्लिक को समझाया गया है पूरा डिजाइन करके। तो आपको ये सारा चीज़ें आपको पता होना चाहिए। डॉक्टर बोलेगा, डॉक्टर बोलेंगे वहाँ पे ओब्लिक में चाहिए मेरे को स्कैन, तो आप कैसे करके दोगे? तो ये सारा चीज़ें आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। तो थोड़ा बहुत आप लोगों को मेहनत करना पड़ेगा, ऐसे कुछ भी चीज़ें नहीं मिलती, आप लोगों को भी अच्छे से पता है। तो ये बुक को थोड़ा सा आप भी ध्यान से पढ़ो, थोड़ा बहुत टाइम निकालो, पंद्रह बीस मिनट निकाल के एक चैप्टर पढ़ो, रीडिंग पढ़ो, आपको याद हो जाएगा अगर डेली बेसिस में अगर आप स्कैन कर रहे हो, ठीक है। मैं यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को दिखाना चाह रहा था, इस बुक में कितना बेहतरीन तरीके से इन्होंने वो एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। सो जो कॉन्ट्रास्ट का तो मैंने आप लोगों को एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है कॉन्ट्रास्ट, आप जाके वो वीडियो देख सकते हो अगर जिन लोगों को CT scan कॉन्ट्रास्ट के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पे हम्म, आ गया। सो ये है इंजेक्शन टेक्निक्स, ये चैप्टर का नाम है इंजेक्शन टेक्निक्स। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो लोग शुरू शुरू में CT scan करने आते हैं उन लोगों को कभी कभार ये पता नहीं होता कि आर्टेरियल फेज कितने सेकंड में आएगा, लेट आर्टेरियल फेज कितने सेकंड में आएगा, पोर्टोवेनस फेज कितने फेज में आएगा। जब हम triple triple phase CT scan करते हैं, जब एब्डोमेन का CT scan करते हैं, उस टाइम में ये सारे जो नो पॉइंट है, ये सारा चीज़ें मैक्सिमम टाइम पे हमें यही होता है कि उसने बताया कि तेरह सेकंड में आता है, उसने बोला बाईस सेकंड में आता है, लेकिन वो बुक के हिसाब से आप पढ़ो, उसके बाद उसको रियल लाइफ में आप प्रैक्टिकली देखो, आपको ऐसे याद रहेगा कि कभी नहीं भूलोगे आप। तो ये यहाँ पे देखो कितना इजीली डिस्क्राइब करा हुआ है। और यहाँ पे देखो इंजेक्शन दिया हुआ है, contrast arrival times after injection into the right cubital vein. तो याद रखना हमेशा राइट क्यूबिटल वेन में जब भी आप कॉन्ट्रास्ट डालते हो तो कितने टाइम पे ये सारे ऑर्गन्स में कॉन्ट्रास्ट हिट करता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लर्निंग पॉइंट है, आप इसको स्क्रीनशॉट करके हमेशा आपके फ़ोन पे रख लो, कभी भी जरूरत पड़ सकता है ये चीज़, ठीक है। और यहाँ पे देखो एनाटॉमी वगैरह अच्छे से समझाया गया है कि ये नंबर वन है एंटीक्यूबिटल वेन जहाँ पे हम इंजेक्शन देते हैं, मैक्सिमम इंजेक्शन साइट जो होता है कैनुला लगता है कॉन्ट्रास्ट स्कैन के लिए, यहाँ से शुरू होता है। फिर नंबर टू है subclavian vein to superior vena cava, तो ये होता है हमारा सबक्लेवियन। सबक्लेवियन मतलब क्लेविकल के नीचे से ऐसे जाता है, इसलिए उनका नाम रख दिया उन्होंने सबक्लेवियन। उसके बाद ये जाके एसबीसी में मिलता है सुपीरियर वेना कावा, और नीचे उसको बोलते हैं इंफीरियर वेना कावा, एसबीसी आईवीसी, ठीक है। उसके बाद नंबर थ्री आप यहाँ पे देख सकते हो right atrium into right ventricle, तो ये हार्ट का राइट एट्रियम है। नंबर फोर है pulmonary pulmonary arteries into pulmonary veins. उसके बाद नंबर फाइव है left atrium, number six carotid arteries to the head, so number six carotid, number nine है जुगुलर वेन फ्रॉम हेड, तो जुगुलर वेन जो ब्लड ब्रेन वेन को पहुंचाता है वो है कैरोटिड, और जो ब्रेन से ब्लड को नीचे लेके हार्ट में आता है उसको बोलते हैं जुगुलर वेन्स। सो उसके बाद आठ नंबर है फिमोरल। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो सारा चीज़ें यहाँ पे अच्छे से समझाया गया। तो ये सारा चीज़ें आप लोगों को पता होना चाहिए। ये कोई ऐसा हार्ड टॉपिक नहीं है कि कोई प्रोफेसर या कोई लेक्चरर आपको बताएगा पॉइंट आउट करके तभी आपको पता रहेगा, ऐसा कोई चीज़ नहीं है। आप एक बार रीडिंग पढ़ोगे, याद रखने की चीज़ें सिंपल सिंपल चीज़ें। एक बुक और फॉलो कर सकते हो जिसको बोलते हैं आ, आ, क्या कहते हैं, बी डी चौरासिया का एनाटॉमी, उसमें भी सारे एनाटॉमीज वगैरह अच्छे से दिया हुआ है। और देखो यहाँ पे जो जब हम कॉन्ट्रास्ट करते हैं, यहाँ पे जो ग्राफ दिया हुआ है इन्होंने ट्रिगर ट्रिगर जो हम यूज़ करते हैं, जो फोर्स प्रेशर इंजेक्शन में इंजेक्शन इंजेक्ट करते हैं, तो ये सारा चीज़ें ग्राफ यहाँ पे दिया हुआ है, कितने में कितने सेकंड तक कॉन्ट्रास्ट पहुँच जाता है, कितने सेकंड तक रेडिएशन स्कैनिंग स्टार्ट हो जाता है, यहाँ पे भी अच्छे से दिया हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। दस सेकंड तक कुछ कॉन्ट्रास्ट नहीं आया, बारह सेकंड में एसवीसी में आया, लेकिन हमें एसवीसी में नहीं चाहिए, शायद हमें पल्मोनरी आर्टरी चाहिए, तो चौदह सेकंड में पल्मोनरी आर्टरी में आ गया, सोलह सेकंड में पल्मोनरी आर्टरी से गया, अट्ठारह सेकंड, बीस सेकंड, देखो बाईस सेकंड में एसेंडिंग एओर्टा में आया। अगर आप एब्डोमिनल एंजियो कर रहे हो तो अट्ठारह से लेके बाईस, कभी कभार चौबीस सेकंड तक एओर्टा में कॉन्ट्रास्ट रहता है, तो उस सिचुएशन पे आपको कॉन्ट्रास्ट आप स्कैन रन कर सकते हो, उसमें आपको एब्डोमिनल एब्डोमिनल एंजियो जो है बहुत बेहतरीन आएगा। डिलेड के लिए अप टू थर्टी एट सेकंड तक डिलेड जाएगा। तो ये सारा चीज़ें यहाँ पे कितने बढ़िया से मेंशन किया हुआ है, आप एक बार इनको पढ़ो। कोई भी कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं हेल्प करने के लिए रेडी हूँ। Thank you very much for watching. मेरे चैनल को।